Hello friend, welcome to my YouTube channel A R health care. I am doctor Moin Akhtar. Friend, आज हम बात करने जा रहे हैं apo-ham ड्रॉप्स की। ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन है, एडल्ट टू नाम से मार्केट में आती है। इसका इस्तेमाल piles के लिए किया जाता है, यानी कि bawaseer के लिए किया जाता है। चलिए वीडियो आगे बढ़ने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, घंटी के बेल आइकन को दबाएँ जिससे कि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। सबसे पहले हम जान लेते हैं piles. Piles यानी कि bawaseer, ये ज़्यादातर 35 से 50 साल की उम्र में ज़्यादातर लोगों को देखी जाती है। जिसकी 35 से 50 साल की उम्र है उनमें ज़्यादातर देखी जाती है। Piles असल में रक्त धमनियाँ होती हैं जिनका गुदा द्वार से संबंध होता है, के दबाव पड़ने से फूल कर नीचे लटकने लगते हैं और अंगूर जैसे मस्से बनकर गुदा द्वार से बाहर निकल आते हैं। ये तीन प्रकार की होती है, इंटरनल, एक्सटर्नल और इंटरनल एक्सटर्नल। इंटरनल यानी कि इससे ब्लीडिंग होती है, एक्सटर्नल जिसमें बाहर की तरफ मस्से निकल आते हैं, और इंटरनल एक्सटर्नल piles यानी कि जिसमें ब्लीडिंग भी होती है, मस्से भी होते हैं। इसमें आंतरिक वीनस प्लेक्सस शिराओं का गुच्छा फूलकर गुदा की म्यूकस मेम्ब्रेन के साथ नीचे को लटक जाता है। ये देखने में आता है कि एक ही परिवार के सदस्य में bawaseer अधिक मिलती है। हो सकता है कि जन्म से अधिक जन्म से ही शिराओं की दीवारें कमज़ोर हों। अब जान लेते हैं इसके मेन कारण। इसके मेन कारण होते हैं लंबे समय तक कब्ज़ रहना या प्रेग्नेंट वुमेन, लगातार बैठे रहने से काम करना, लगातार बैठ के काम करने से भी होते हैं, लंबे समय तक पेट साफ करने वाली दवाइयों का इस्तेमाल करना, यूरिथ्रा में रुकावट होने पर ज़्यादा जोर लगाकर मूत्र करने से, प्रोस्टेट ग्रंथि के बढ़ने से, रक्त प्रवाह में रुकावट आने से, शौच करने पर ज़्यादा जोर लगाने से, ये सब कारण होते हैं। इन कारण की वजह से bawaseer हो जाती है। चलिए अब जान लेते हैं इसमें लक्षण क्या-क्या होते हैं। शुरू में रोगी को हल्की सी दिक्कत होती है, इसके नीचे की तरफ भारीपन लगता है, साथ में खुजली व जलन होने लगती है, ज़्यादा जोर लगाना, कभी-कभी रक्त निकलता है, खून निकलता है। ये रोग मुख्य सर्वप्रथम लक्षण होता है कि खून का निकलना इसका पहला लक्षण होता है। शुरू में रक्त बहुत कम निकलता है, शौच जाने पर दो या तीन बूंदें शुरू में खून की गिरती हैं। ये स्टेज महीनों या सालों तक चलती रहती है।
रोगी को बैठने और चलने में दिक्कत सही प्रकार से नहीं बैठ पाता है। रोगी को बैठने चलने में दिक्कत होगी, सही प्रकार से नहीं चल पाएगा। मल त्याग के समय या उससे पहले कुछ खून ब्लीडिंग हो जाएगी। समय के साथ साथ रक्त ज़्यादा निकलना शुरू हो जाता है। रक्त के ज़्यादा निकलने से कमज़ोरी, चक्कर आने लगते हैं, खून की कमी हो जाती है, जलन व खुजली होती है, दर्द कांटे जैसे चुभने जैसा होने लगता है। परंतु बाद में स्थिति में piles फूलने से दर्द के साथ भारीपन हो जाता है। रोगी को हमेशा ऐसा लगता है कि पेट साफ नहीं है, भारी लगता है, जिससे मल त्याग के समय ज़्यादा जोर लगाने पर खून निकलता है, ब्लीडिंग निकलती है। अब जान लेते हैं, चलिए हम apo-ham ड्रॉप की क्या क्या के फ़ायदे हैं, ये किस तरीके से bawaseer में फ़ायदा पहुंचाती है। मेन ये मिनिमम ये देखा जाता है कि जब bawaseer हो, जलन युक्त हो, उसमें खून निकल रहा है, ये दोनों में असर करती है। adel-2 drop मल द्वार से बहने वाले खून को भी रोकती है। ये दर्द, सूजन व जलन महीन धमनियों को मजबूत बनाती है, शिराओं की रुकावट को दूर करती है। ये दवा आंतों के द्वारा न सिर्फ मल को निकालने की व्यक्ति को बढ़ाती है, शक्ति को बढ़ाती है, मल के निकालने की शक्ति को बढ़ाती है, बल्कि पूरे पाचन क्रिया में सुधार करती है। लीवर को खून पहुंचाने वाली शिराओं की सक्रियता को ये दवा नियमित करती है, जिससे आंतों का कब्ज दूर होता है, तनाव समाप्त होता है, पाचन प्रणाली में होने वाली ऐंठन को दूर करती है, जिसके कारण bawaseer होती है। ये मस्तिष्क, हृदय ही नहीं पूरे शरीर की रक्त शिराओं को खोलती है, जैसे दिमाग की या, या हृदय की शिराओं को नहीं, पूरे पूरे शरीर की रक्त की शिराओं को खोलती है। इसके अलावा सिर में खून एकत्रित होने के कारण सिर दर्द पैदा करने वाली लस्सी के प्रवाह को रुका, रुकावटों को भी खोलती है। शौच होने के बाद जो दर्द होता है bawaseer में, उसको भी कम करती है। गैर ज़रूरी यूरिक एसिड को शरीर से बाहर निकालती है। ब्लैडर एवं गुर्दे की सूजन को भी समाप्त करती है। गुर्दे में सूजन हो जाती है और ब्लैडर में सूजन होती है, उसको भी समाप्त करती है। ये एक जर्मन कंपनी की बनाई हुई adel-2 apo-ham है, जो helps in burning and bleeding piles, यानी कि जलने वाले और जो जलन युक्त तो होती है bawaseer और उस जो है उसमें खून निकलता है, उनमें दोनों में काम आती है। masso वाली में और खून में दोनों में, ब्लीडिंग में दोनों bawaseer में काम आती है। जान लेते हैं इसकी एमआरपी। ये जर्मन होम्योपैथी की बनाई हुई है। इसकी एमआरपी दो सौ सत्तर रुपये है।
इसका रिव्यू कर लेते हैं। ये एक जीएमपी सर्टिफाइड कंपनी है। जीएमपी सर्टिफाइड बहुत अच्छी, यानी कि गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिशनर। इस तरीके की होती है। मेड इन जनवरी जन जर्मनी, बीस एम एल। चलिए जान लेते हैं अब किस इसका इस्तेमाल करने का तरीका। इस तरीके से ड्रॉप में है, इसे दबा के ड्रॉप निकालेंगे। इसका इस्तेमाल पंद्रह से बीस बूंदें एक चौथाई कप में सुबह, दोपहर, शाम तीन टाइम करना चाहिए। ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन है, इसलिए इसका आमतौर पर कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। ये एक सेफ़ मेडिसिन है। याद रखें, जब भी होम्योपैथिक मेडिसिन का इस्तेमाल करें उससे आधे घंटे पहले ना कुछ खाए पिएँ। जब वो मेडिसिन ले लें तो उसके आधे घंटे के आधे घंटे तक भी कुछ ना खाएँ पिएँ, गैप रखें। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। bawaseer में khooni bawaseer, बादी bawaseer, masso वाली सब में बहुत बढ़िया काम करती है। इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खून की कमी जो हो जाती है सबको दूर करती है। पेट में भारीपन, दर्द, सूजन, जलन सब में बहुत ही बढ़िया है। फ्रेंड, ये एक मनौली पर्पज़ वीडियो है, इसे अपने आप इस्तेमाल ना करें, अपने फैमिली डॉक्टर, नज़दीक डॉक्टर से इसकी राय लें। वैसे तो यही सेम मेडिसिन है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। Thanks for watching my video. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा सब्सक्राइब करें, घंटी के बेल आइकन को दबाएं जिससे कि मेरी वीडियो आप तक पहुँचे। Thanks.